हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। आज के वीडियो के अंदर सीखेंगे हम कि हमारा जो Package wallet के अंदर जो अमाउंट आ जाता है उसके बाद हमें उस अमाउंट को ऐसे ट्रेडिंग अकाउंट MetaTrader 5 के अंदर ट्रांसफ़र करना है। सो, उसके लिए हमें सबसे पहले मेनू बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद रोबोट का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट हमें इन्वेस्टमेंट पे क्लिक करना है। इन्वेस्टमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से पेज आएगा जिसमें सबसे ऊपर लिखा है इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग रोबोट और हमारे वॉलेट के अंदर जो अमाउंट है वो है one hundred twenty five dollar. So हमें ये 125 डॉलर जो है हमारे ट्रेडिंग अकाउंट MetaTrader 5 में ट्रांसफ़र करना है, या तो फिर आप इसे बोल सकते हो कि डिपॉजिट करना है। तो MetaTrader 5 के अंदर डिपॉजिट करने के लिए सबसे पहले आपको इस फॉर्म को फिल करना रहेगा जिसमें यूज़र आईडी डालना है। यूज़र आईडी मतलब कि आपका BotBro का आईडी। सो यहाँ पे मैं BotBro का आईडी डालता हूँ। BotBro का आईडी जब आप अपना डालते हो और जब एंटर करते हो तो ऑटोमेटिक नीचे आपका नाम आ जाएगा। ये मेरे क्लाइंट का अकाउंट है तो मेरे क्लाइंट का यहाँ पे ऑटोमेटिक नाम आ रहा है। इसके बाद मुझे जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वहाँ पे अमाउंट डालना है, तो 125 डॉलर मैं यहाँ पे डालता हूँ। नेक्स्ट मुझे MetaTrader 5 का ट्रेडिंग अकाउंट जो है वो नंबर मुझे डालना है। तो यहाँ पे उनका जो आईडी है two double seven two seven zero, two double seven two double seven two seven zero two seven zero ये मैंने डाल दिया है। इसके बाद मुझे सिलेक्ट अकाउंट करना है, ट्रेडिंग ट्रेडिंग अकाउंट मैंने सिलेक्ट किया। ओके, आ, फिर से मुझे डालना पड़ेगा M T five two seven seven, क्या था, two seven seven two seven zero, two seven zero. यानी कि पहले आपको ट्रेडिंग का जो टाइप है वो सिलेक्ट करना है, उसके बाद M T five I D डालना है। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है। इसके बाद ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है, जिस अकाउंट से आप, इस BotBro अकाउंट से आप ये प्रोसेस कर रहे हो उसी BotBro अकाउंट का ट्रांजैक्शन पासवर्ड डालना है। तो मैं यहाँ पे ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल देता हूँ। इसके बाद मुझे रिमार्क में लिखना है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ कि deposit fund In my M T five M T five I D, क्योंकि ये मैं खुद क्लाइंट के यूज़र आईडी पासवर्ड से कर रहा हूँ, तो मैंने इस प्रकार से रिमार्क डाल दिया। आप कुछ भी डाल सकते हो कि डिपॉजिट फंड या तो deposit amount in trading account, कुछ भी डाल सकते हो। इसके बाद मैंने चेक मी आउट पे क्लिक करना है। चेक मी आउट पे क्लिक करने के बाद सबमिट करना है, बट सबमिट करने से पहले एक बार आपको वेरीफाई कर लेना है और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है अभी। तो सबमिट पे क्लिक करने के बाद प्रोसेस हुआ और प्रोसेस के बाद हमारे सामने एक मैसेज यहाँ पे डिस्प्ले हुआ कि your investment has been done by dollar one hundred twenty five, यानी कि हमने वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव डॉलर का जो रिक्वेस्ट जो डाला, प्रोसेस जो किया, वो प्रोसेस हमारा कंप्लीट हो चुका है। सो मैं यहाँ पे सिंपल स्क्रीनशॉट ले लूँगा और उस पार्टी को मैं ये सेंड कर, कर दूँगा ताकि उनको भी कंफर्मेशन मिल जाए। तो आपका ये 125 डॉलर का जो आपने प्रोसेस किया है वो 125 डॉलर इस Metatrader 5 अकाउंट के अंदर विद इन 24 आवर के अंदर वो शो हो जाएगा। सो ये आपको चेक करते रहना है और जब शो हो जाएगा उसके बाद 24 आवर के बाद आपका ट्रेडिंग अकाउंट जो है वो ऑटोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा, रोबोट के थ्रू ट्रेडिंग होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इस, इसी प्रकार से आप अपने फंड को Metatrader 5 में ट्रांसफ़र कर, कर सकते हो। सो मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपको काफ़ी हेल्पफुल होगा। Okay friends, thank you very much, thank you.